हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस क्लास में हम लोग सॉल्व करेंगे जीके जीएस का प्रैक्टिस सेट। पूरे 50 प्रश्नों का हम लोग इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैंने जितने भी क्वेश्चंस लिए हैं सारे के सारे सिलेक्टेड क्वेश्चंस लिए हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस लिए हैं जो हर वर्ष एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। पिछली क्लासेस को अगर आप लोग नहीं देखें तो प्ले लिस्ट में जाइए, प्ले लिस्ट में आपको टॉपिक वाइज की भी क्लासेस मिल जाएंगी। कल हिंदी की ज़बरदस्त क्लास हुई है, वर्णमाला के टॉप फिफ्टी क्वेश्चंस कराया हूँ और आज और 50 क्वेश्चंस करवा दूंगा, उसके बाद वर्णमाला आपका क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो उस क्लास को अगर आप लोग नहीं देखें तो जाके देखिए। सरकारी सीट लेना है तो जितनी भी मेरी टॉपिक वाइज की क्लासेस हों उन क्लासेस को देखना है और नोट्स बनाना है, रिवीजन आपको करते हुए चलना है। ठीक है, यहाँ पे डेली क्लासेस के टाइमिंग आप सभी लोग देख सकते हैं। ये B.Ed entrance exam का कंप्लीट सिलेबस नोट्स है। इसमें आपको हिंदी हो गया, जीके हो गया, रीजनिंग हो गया, सब्जेक्ट एबिलिटी हो गया, पूरे टॉपिक वाइज पाँच हज़ार से ज़्यादा जो है क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। साथ ही 2012 से 22 तक यानी कि 10 ईयर के प्रीवियस पेपर्स भी देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो सरकारी सीट लेना है तो इस क्रैश कोर्स को आप लोग जरूर परचेज कर लीजिएगा। एक सौ उनचास रुपये में आपको मिल रहा है पूरा मटेरियल। कैसे परचेज करना है इस निचोड़ नोट्स को, पीडीएफ को, वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक होगी क्रैश कोर्स करके, उस लिंक पे आपको क्लिक करना है। नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी आपसे पूछा जाएगा। उसके बाद एक सौ उनचास रुपये का पेमेंट करना है। जैसे ही आपकी पेमेंट सक्सेस होती है डाउनलोड का ऑप्शन है, डाउनलोड कर लीजिएगा। और इस वीडियो को अगर आप लोग नहीं देखें तो जाके देखिए, बहुत ही जो है नॉलेजेबल वीडियो है ये, तो जाके जरूर देखिएगा आप लोग। ठीक है, चलिए सबसे पहला प्रश्न आ गया है। सभी को गुड मॉर्निंग एक बार फिर से। सभी लोग इस प्रश्न का जवाब देने का प्रयास करेंगे। चांदी हवा में किसकी उपस्थिति के कारण संक्षारित हो जाती है? गुड मॉर्निंग भाई सभी को, सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। वीडियो को लाइक कर देंगे सभी लोग, शेयर कर देंगे ताकि और सारे लोग ज्वाइन हो सकें। चांदी हवा में किसकी उपस्थिति के कारण संक्षारित हो जाती है? तो चांदी हवा में हाइड्रोजन सल्फाइड की उपस्थिति के कारण संक्षारित हो जाती है। पहला का जितने भी लोग बीस जवाब दिए उनका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था आपके एग्जाम के लिए। ठीक है, पिछली क्लासेस को आप लोग जाकर ज़रूर से ज़रूर देखिएगा। और हिंदी वर्णमाला की पीडीएफ भी आपको मैं टेलीग्राम पे सेंड कर दूंगा, Telegram Channel से आप लोग ज्वाइन हो जाइएगा। ठीक है, चलिए निम्नलिखित में से कौन सा रेडियोधर्मी तत्व है? बताएं इसमें कौन सा रेडियोधर्मी तत्व है। दूसरा का जवाब देने का प्रयास करेंगे। यहाँ पे कोबाल्ट है, आर्गन है, यूरेनियम है, क्रोमियम है। तो बताएं इसमें निम्नलिखित में से कौन सा रेडियोधर्मी तत्व है? तो वो है आपका यूरेनियम। ठीक है, दूसरा का आपका जो है आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कोबाल्ट धातु जो है किस विटामिन में पाई जाती है, आप लोग बताइएगा।
बताइए सभी लोग, विटामिन बी ट्वेल्व में, ठीक है, पाया जाता है। चलिए अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, संवैधानिक उपचारों का अधिकार किसके तहत आता है? बताएं सब लोग, संवैधानिक उपचारों का अधिकार किसके तहत आता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 2023 में बेहतरीन अंकों के साथ अगर आपको बीएड में एडमिशन लेना है, सरकारी कॉलेज लेना है, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा। जो भी बीएड एंट्रेंस एग्जाम की अपडेट है कि वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से ही देखने को मिलेगी। तो संवैधानिक उपचारों का अधिकार किसके तहत आता है? ये मौलिक अधिकार के तहत आता है। तीसरा का आपका जो है आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए, निम्न में से किस पाचन अंग में अम्ल होता है? बताएं सब लोग, किस पाचन अंग में अम्ल होता है? आमाशय में या अपेंडिक्स में या छोटी आंत में या कोलन में? बताएं निम्न में से किस पाचन अंग में अम्ल होता है? तो ये होता है आमाशय में, ठीक है। फोर का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, पाक जलडमरूमध्य तथा मन्नार की खाड़ी द्वारा निर्मित तंग समुद्री जलमार्ग के कारण इनमें से कौन सा देश भारत से अलग स्थित है? बांग्लादेश, श्रीलंका, म्यांमार या पाकिस्तान? सबसे पहले तो स्टार लगा लीजिएगा, ये कई बार एग्जाम में प्रश्न पूछा जा चुका है। पाक जलडमरूमध्य तथा मन्नार की खाड़ी द्वारा निर्मित तंग समुद्री जलमार्ग के कारण इनमें से कौन सा देश भारत से अलग स्थित है? वो है आपका श्रीलंका, ठीक है। Very very most important question है, स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा, ठीक है। जब भी आप लोग मेरी क्लास देखा करें तो आप लोग अपने पास पेन कॉपी ज़रूर से ज़रूर रखा करें, ठीक है। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा रेशा सबसे मजबूत प्राकृतिक रेशे के रूप में जाना जाता है? कपास, ऊन, पटसन या रेशम? बताएं सब लोग, निम्नलिखित में से कौन सा रेशा सबसे मजबूत प्राकृतिक रेशे के रूप में जाना जाता है? तो वो है आपका रेशम, ठीक है। सिक्स का आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, प्रकाशीय फिल्टर का उद्देश्य क्या है? प्रकाशीय फिल्टर का उद्देश्य क्या है? सेवन का जवाब दें सब लोग, प्रकाशीय फिल्टर का उद्देश्य क्या है? सेवन का जवाब देने का प्रयास करेंगे। गुड मॉर्निंग भाई सभी को, वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। सभी लोग वीडियो को लाइक करके शेयर कर देंगे। बेहतरीन अंक लाने हैं इस बार, तो चैनल को सब्सक्राइब करें ईमानदारी से, इस चैनल से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। तो प्रकाशीय फिल्टर का उद्देश्य है विभिन्न रंगों के प्रकाश का संचारण या समावेशन करना, यही प्रकाशीय फिल्टर का उद्देश्य है। सेवन का जितने भी लोग डी जवाब दिए उनका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। फ्रेंड्स, 50 में से जितने भी प्रश्न आपके सही होते हैं तो लास्ट में आप लोग अपना नाम स्कोर जरूर से जरूर कमेंट बॉक्स में बताया करें, ताकि मैं जान सकूं किनका क्या स्कोर जा रहा है। और बहुत ही जल्द करंट अफेयर की भी क्लास आपकी स्टार्ट होने वाली है। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा वेटेड कोड नहीं है? बताएं सब लोग, वेटेड कोड कौन सा नहीं है? पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन एंड यहाँ पे तीसरा, चौथा। बताइए वेटेड कोड इसमें कौन सा नहीं है?
ये दोनों तो हैं भाई, बी सी डी संख्या प्रणाली, डेसिमल संख्या प्रणाली, ये दोनों आपके हैं, ठीक है। द्विआधारी संख्या प्रणाली भी है, एक्सेस थ्री कोड आपका नहीं है, वेटेड कोड, ठीक है। तो आठवां का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए, जीसस ने मरणोपरांत पुनः जीवन धारण किया, यह कहा जाता है, क्या कहा जाता है? पुनर्जीवन या पुनर्जीवित या कायाकल्प या पुनर्जन्म। बीएड से रिलेटेड कुछ भी डाउट्स हैं तो कमेंट बॉक्स में अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। Instagram पे भी आप लोग हमें डीएम कर सकते हैं। जीसस ने मरणोपरांत पुनः जीवन धारण किया, यह कहा जाता है, पुनर्जन्म कहा जाता है, ठीक है। नाइन का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, ओजोन जिन शक्तिशाली विकिरणों को सोख कर जीवमंडल को सुरक्षा प्रदान करती है उन्हें क्या कहते हैं? Very very most important question है आपके एग्जाम के लिए, स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा। कई बार ये क्वेश्चन करा भी चुका हूँ और ये पूछा भी जाता है। ओजोन जिन शक्तिशाली विकिरणों को सोख कर जीवमंडल को सुरक्षा प्रदान करती है उन्हें क्या कहते हैं? अल्ट्रावायलेट किरणें, ठीक है, कहते हैं यूवी, ठीक है। Very very most important question है। चलिए, बिरजू महाराज किस विधा के जो है सुप्रसिद्ध प्रतिपादक हैं? कतई जहर वाला प्रश्न है, सीधे एग्जाम में छपने वाला प्रश्न है। बचाएं सभी लोग, बिरजू महाराज का संबंध किससे है, किसके ये जो है सुप्रसिद्ध प्रतिपादक हैं? 11 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, जवाब देने का प्रयास करेंगे। कथक के सुप्रसिद्ध प्रतिपादक हैं ये बिरजू महाराज। 11 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था आपके एग्जाम के लिए। चलिए, पृथ्वी के वायुमंडल की अनुपस्थिति में आकाश कैसा प्रतीत होगा? नीला, गहरा लाल या काला या श्वेत? पृथ्वी के वायुमंडल की अनुपस्थिति में आकाश कैसा प्रतीत होगा? तो ध्यान रखिएगा काला प्रतीत होगा, ठीक है। 12 का जो है आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? बताएं सब लोग। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? 13 का जवाब देने का प्रयास करेंगे तो वो थी एनी बेसेंट। 13 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगर पूछे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे तो बदरुद्दीन तैयब थे, तैयब जी थे, ठीक है। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा कार्यक्रम निर्धन स्त्रियों की उधार आवश्यकताओं की पूर्ति करता है? बताएं सब लोग। निम्नलिखित में से कौन सा कार्यक्रम निर्धन स्त्रियों की उधार आवश्यकताओं की पूर्ति करता है? तो वो है राष्ट्रीय महिला कोष, ठीक है। 14 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। वीडियो को यार लाइक नहीं करते आप लोग, प्लीज़ वीडियो को लाइक करो सभी लोग। चलिए, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक लेखा जोखा संबंधी रिपोर्ट किसको प्रस्तुत करते हैं? कतई जहर वाला प्रश्न है। 15 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक लेखा जोखा संबंधी रिपोर्ट किसको प्रस्तुत करते हैं? तो यह प्रस्तुत करते हैं राष्ट्रपति को। 15 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, प्रथम बौद्ध परिषद कहाँ आयोजित हुई थी? बताएं सब लोग। 16 का राइट आंसर क्या होगा?
प्रथम बौद्ध परिषद कहाँ आयोजित हुई थी? Very very most important question है आपके एग्जाम के लिए। 16 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, तो स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा। प्रथम बौद्ध परिषद जो आयोजित हुई थी राजगृह में हुई थी। 16 का आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पश्चिमी व पूर्वी घाटों का मिलन कहाँ होता है? बताएं सब लोग, पश्चिमी व पूर्वी घाटों का मिलन कहाँ होता है? नीलगिरी की पहाड़ियों में या कार्डामम की पहाड़ियों में, पलानी की पहाड़ियों में, अन्नामलाई की पहाड़ियों में। 17 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? गुड मॉर्निंग सभी को, एक बार वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो और चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लो। इस चैनल से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। पश्चिमी व पूर्वी घाटों का मिलन कहाँ होता है? तो ये होता है, ध्यान रखिएगा, नीलगिरी की पहाड़ियों में पश्चिमी व पूर्वी घाटों का मिलन होता है। 17 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सातवाहन साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? बताएं सब लोग, सातवाहन साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा, जबरदस्त प्रश्न है आज की क्लास में काफ़ी। सातवाहन साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? सभी लोग आंसर जरूर दिया करें। चलिए, सातवाहन साम्राज्य के संस्थापक थे सिमिक, शिमुक, ठीक है। चलिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम विभाजन उसके कहाँ के सत्र में हुआ था? बताएं सब लोग, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये हुआ था 1907 में सूरत अधिवेशन में, ठीक है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार लगाइए सभी लोग और नोट करिए सभी लोग इसे। चलिए, सिलिका जेल क्या है? सिलिका जेल बताइए क्या है, है ना, जबरदस्त प्रश्न, सभी लोग जवाब दें। सिलिका जेल क्या है? 20 का जवाब दें सभी लोग। सिलिका जेल क्या है? आर्द्रता प्रदायक, सुवासकारी तत्व, सुखाने वाला पदार्थ या स्वादिष्ट भोजन। तो सिलिका जेल सुखाने वाला पदार्थ है। क्या है? सुखाने वाला पदार्थ है। 20 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, किस सुपरफास्ट रेलगाड़ी के एयर कंडीशन डिब्बों में जो है ब्रेल सिग्नलों की सुविधा है? बताएं सब लोग, किस सुपरफास्ट रेलगाड़ी के एयर कंडीशन डिब्बों में ब्रेल सिग्नलों की सुविधा है? पुरुषोत्तम एक्सप्रेस है वो, ठीक है। 21 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, जैव उर्वरक नाइट्रोजन को निम्नलिखित में से किसमें परिवर्तित करते हैं? जैव उर्वरक नाइट्रोजन को निम्नलिखित में से किसमें परिवर्तित करते हैं? नाइट्रेट में, नाइट्रोजिनस में, अमोनिया में या अमीनो एसिड में? 22 को जवाब देने का प्रयास करेंगे। आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो वीडियो को रोक भी सकते हैं। सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। जैव उर्वरक नाइट्रोजन को निम्नलिखित में से किसमें परिवर्तित करते हैं? तो ये अमोनिया में परिवर्तित करते हैं, ध्यान रखिएगा, है ना। जबरदस्त प्रश्न। शिव थापा का संबंध इनमें से किस खेल से है? देखिए, स्पोर्ट्स से ये क्वेश्चन बहुत पूछे जा करते हैं कि किस खिलाड़ी का संबंध किस खेल से है। कभी कभी मिलान करने के लिए दे दिया जाता है कि इसमें से बेमेल का चयन करें, ठीक है। शिव थापा का संबंध इनमें से किस खेल से है?
तो शिव थापा का संबंध ध्यान रखिएगा बॉक्सिंग से है, ठीक है। चलिए, भारतीय मुक्केबाज हैं ये। भारत में गेंडे का प्राकृतिक निवास कहाँ है? बताएं सब लोग, भारत में गेंडे का प्राकृतिक निवास कहाँ है? 24 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। भारत में गेंडे का प्राकृतिक निवास है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान है, ये असम में है, ठीक है। 24 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। यह एक सींग वाले गेंडे के लिए विशेष रूप से प्रसिद्ध है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। भरतपुर कहाँ पे है, गिर कहाँ पे है, कमेंट बॉक्स में छाप देंगे। चलिए, वह सुप्रसिद्ध भारतीय क्रांतिकारी कौन था जो ब्रिटिश जेल में तिरसठ दिनों को भूख हड़ताल के दौरान मर गए? बताएं सब लोग, उनका नाम बताएं। जतिन दास, राजगुरु, भगत सिंह या सुखदेव। 25 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। तो वह थे जतिन दास, जो तिरसठ दिनों की भूख हड़ताल के दौरान मर गए थे। चलिए, ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सी ओ टू के अलावा अन्य ग्रीन हाउस गैस कौन सी है? बताएं सब लोग। सी ओ टू के अलावा अन्य ग्रीन हाउस इसमें आपको बताना है। 26 का जवाब देने का प्रयास करेंगे सब लोग। आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग रोक भी सकते हैं। तो सी एच फोर ये मीथेन आपका जो है सी ओ टू के अलावा ग्रीन हाउस गैस है, ठीक है। चलिए, भारत की राष्ट्रीय आय का संकलन कौन करता है? कतई जहर वाला प्रश्न है, सीधे एग्जाम में छपने वाला प्रश्न है, तो इस क्वेश्चन को नोट जरूर से जरूर करिएगा, इंपॉर्टेंट लिख लीजिए अभी के अभी। सब लोग सभी लोग जवाब देंगे। भारत की राष्ट्रीय आय का संकलन कौन करता है? तो वह करता है केंद्रीय सांख्यिकी संगठन सी एस ओ, ठीक है। तो 27 का आपका जो है डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सी एस ओ की स्थापना बहुत पूछी जाती है, उन्नीस सौ इक्यावन में हुई थी, इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है, ठीक है। चलिए, भारत के उच्चतम न्यायालय की केंद्र और राज्यों के बीच विवादों के निर्णयन की शक्ति किसके अधीन आती है? बताएं सब लोग। भारत के उच्चतम न्यायालय की केंद्र और राज्यों के बीच विवादों के निर्णयन की शक्ति किसके अधीन आती है? तो यह आती है मूल क्षेत्राधिकारी के अंतर्गत, ठीक है। ऑप्शन इसका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। सत्यमेव जयते शब्द किस उपनिषद से लिया गया है? कतई जहर वाला प्रश्न है, स्टार लगा के नोट करिएगा, ये तो क्वेश्चन हर वर्ष रिपीट होता ही रहता है। सत्यमेव जयते ये लिया गया है मुंडक उपनिषद से, ठीक है। Very very most important question है, इस क्वेश्चन को नोट जरूर से जरूर करिएगा आप लोग, ठीक है। चलिए, जब ग्रेफाइट चट्टानें रूपांतरित होती हैं तो उनसे जो है क्या बनता है? जब ग्रेफाइट चट्टानें रूपांतरित होती हैं तो उनसे क्या बनता है? बताएं सब लोग, क्या बनता है? नाइस बनता है। क्या बनता है? नाइस, ठीक है। तो थर्टी का आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से क्या ऊर्जा का वाणिज्यिक स्रोत है? निम्नलिखित में से क्या ऊर्जा का वाणिज्यिक स्रोत है? इसमें थर्टी वन का जवाब देने का प्रयास करेंगे। निम्नलिखित में से क्या ऊर्जा का वाणिज्यिक स्रोत है? तो वो है आपका प्राकृतिक गैस, नेचुरल गैस, ठीक है। आपका थर्टी वन का डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था आपके एग्जाम के लिए। पश्चिम बंकन सप्लाई वक्र का संबंध किस बाजार से है? पश्चिम बंकन सप्लाई वक्र का संबंध किस बाजार से है? थर्टी टू का जवाब देने का प्रयास करेंगे सब लोग।
गुड मॉर्निंग भाई, सभी लोग वीडियो को लाइक करो। पश्चिम बंगन सप्लाई वक्र का संबंध किस बाजार से है? तो इसका संबंध है श्रम से, श्रम बाजार से है, ठीक है। चलिए 32 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, सूचना प्रौद्योगिकी में एसोसिएटिव मेमोरी को क्या कहते हैं? सूचना प्रौद्योगिकी में एसोसिएटिव मेमोरी को क्या कहते हैं? उसे कहते हैं कंटेंट एड्रेसेबल मेमोरी। 33 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, अर्धचालक में उपयुक्त विशुद्धाओं को मिलाने को क्या कहते हैं? बताएं सब लोग, अर्धचालक में उपयुक्त विशुद्धाओं को मिलाने को क्या कहते हैं? स्नेहत, मिश्रण, तनुकरण या रूपण। 34 का जवाब देने का प्रयास करेंगे, उसे कहते हैं स्नेहत कहते हैं। क्या कहते हैं? स्नेहत कहते हैं। क्योटो प्रोटोकॉल का संबंध किससे है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, स्टार लगा के नोट कर लीजिएगा। क्योटो प्रोटोकॉल का संबंध है जलवायु परिवर्तन से, ठीक है। बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, इब्राहिम अलकाजी निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में प्रसिद्ध शख्सियत हैं? इब्राहिम अलकाजी निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में प्रसिद्ध शख्सियत हैं? तो क्षेत्र ध्यान रखिएगा, नाट्य मंच में इनका जो है संबंध है। ये नाट्य मंच के जो है प्रसिद्ध शख्सियत हैं इब्राहिम अलकाजी। 36 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, स्कोडा जिसने बाजार में अपनी सेडान रैपिड उतारी, मूलतः किस देश के ऑटोमोबाइल निर्माता है? स्कोडा। 37 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। स्कोडा कहाँ का है भाई बताएं? चेक गणराज्य का है, चेक गणराज्य देश का, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, सत्री किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? Very very most important question है, सीधे एग्जाम में छापने वाला प्रश्न है। सत्रिया नृत्य जो है आपका किस राज्य का जो है नृत्य है, ये जो है ध्यान रखिएगा <clears throat> Assam का है, असम का शास्त्रीय नृत्य है। 38 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कैलाश का मंदिर शैल कटाई निर्मित मंदिर स्थित है कहाँ? बादामी, एलोरा, कोणार्क, अजंता। कैलाश का प्रसिद्ध शैल कटाई निर्मित मंदिर कहाँ स्थित है? ध्यान रखिएगा एलोरा में है, ठीक है। 39 का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था आपके एग्जाम के लिए। चलिए, यदि किसी राज्य के विधानमंडल में बजट गिर जाता है तो क्या होता है? बताएं सब लोग। 40 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। 10 क्वेश्चंस और अभी आपके बचे हैं इस क्लास के। वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो सभी लोग। 40 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। यदि किसी राज्य के विधानमंडल में बजट गिर जाता है तो ध्यान रखिएगा मुख्यमंत्री सहित मंत्रिपरिषद को त्याग पत्र देना पड़ता है, ठीक है। चलिए समझ में आ गया, आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से किस अखबार का गांधी जी ने दक्षिण अफ्रीका में संपादन जो है किए थे? Most important question, I think ये क्वेश्चंस 3 से 4 दिन पहले की क्लास में मैं करवाया हूँ। 41 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। इंडियन ओपिनियन समाचार पत्र जो है का संपादन दक्षिण अफ्रीका में महात्मा गांधी किए थे, ठीक है। और क्वेश्चन ये एग्जाम में बहुत पूछा जाता है कि दक्षिण अफ्रीका से भारत कब आए थे महात्मा गांधी, तो 1915 में आए थे, ठीक है। चलिए 9 जनवरी 1915। सबसे बड़ा टापू कौन सा है बताएं? सबसे बड़ा टापू सबसे बड़ा टापू कौन सा है? 42 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। सबसे बड़ा टापू है आपका ग्रीनलैंड में, ठीक है। 42 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, मीबोमियम ग्रंथि किसमें स्थित होती है? मीबोमियन ग्रंथि किसमें होती है? आंख, कान, नाक, त्वचा। तो ध्यान रखिएगा ये होती है आंख में, ठीक है। 43 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। किस शहर में भारत का पहला डाकघर यानी कि एटीएम खोला गया था? पहला डाकघर एटीएम खोला गया था, ऑटोमेटिक टेलर मशीन। 44 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। तो ये खोला गया था आपका चेन्नई में, ठीक है, तमिलनाडु के चेन्नई में। चलिए, भारत में आर्सेनिक समस्या मुख्य रूप से किस कारण से है? भारत में जो है आर्सेनिक समस्या मुख्य रूप से किस कारण से है? तो प्रभावित क्षेत्रों में भूजल का अत्यधिक दोहन से है, ठीक है। चलिए, सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। शरीर में श्वेत रक्त कणों का मुख्य कार्य क्या है? श्वेत रक्त कणों का जो है मुख्य कार्य क्या है? 46 का जवाब देने का प्रयास करेंगे, यानी कि डब्ल्यूबीसी, व्हाइट ब्लड कार्पोस्लेस। तो इसका संबंध है रोगों के विरुद्ध शरीर का रक्षण करना, रोग प्रतिरोधक क्षमता हो जाएगा आपका, ठीक है, डब्ल्यूबीसी का संबंध। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन पानी में घुलनशील होता है? देखिए आज के बाद भूलेंगे नहीं, विटामिन बी और सी, डब्ल्यू बी सी करके याद रखिए, डब्ल्यू बी सी, डब्ल्यू से आपका वाटर हो गया और बी सी आपके जो हैं होते हैं, ये आपका सही हो जाएगा, ठीक है। बाकी आपके वसा में होते हैं ए और डी, ई, के, ये चारों विटामिन आपके वसा में घुलनशील होते हैं। विटामिन बी और सी ये जल में घुलनशील होते हैं, ठीक है। डब्ल्यू बी सी करके याद रखिएगा, कभी जिंदगी में आप लोग नहीं भूलेंगे, ठीक है। चलिए, अर्थशास्त्र की दृष्टि से यदि बिना किसी को बदतर बनाए किसी और की बेहतरी संभव है तो वह स्थिति कैसी होगी? बताएं, वह स्थिति कैसी होगी? परेटो श्रेष्ठ होगी, ठीक है। चलिए 48 का जितने भी लोग डी जवाब दिए उनका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। ग्रीन हाउस प्रभाव का क्या अभिप्राय है ये आपको बताना है। ग्रीन हाउस प्रभाव का क्या अभिप्राय है? वायुमंडलीय गैसों के कारण सौर ऊर्जा को रोकना, यही ग्रीन हाउस प्रभाव का अभिप्राय है। 49 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जनरल डायल जो जलियांवाला बाग नरसंहार का दोषी था, किसके द्वारा मारा गया था? जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ कब था? तेरह अप्रैल, तेरह अप्रैल 1919 को। किसके द्वारा मारा गया था? उधम सिंह, ठीक है। 50 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उधम सिंह के द्वारा जो है मारा गया था जनरल डायल, ठीक है। सो फ्रेंड्स, ये थी आज की जीके जैसी क्लास। कैसी ली क्लास कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। 50 में से जितने भी प्रश्न आपके सही हुए हों कमेंट बॉक्स में नाम स्कोर जरूर बताइएगा। मिलते हैं अगली वीडियो पे। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। हिंदी की ज़बरदस्त क्लास आने वाली है दोपहर डेढ़ बजे, उस क्लास को देखना मत भूलिएगा। चलिए, ऐसे ही आप लोग डेली अपनी जो है तैयारी करते रहें। 10 फरवरी से आपका फॉर्म स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। चलिए, thank you so much. Video को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि कोई भी अपडेट आए वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से मिल सके। Thank you so much.